तो अभी मैं कुछ टाइम से एक चीज़ को नोटिस कर रहा हूँ कि आप लोगों में से जितने सारे लोग हैं जो कि अपने स्मार्टफोन से आर्डिनो या फिर ईएसपी बोर्ड को प्रोग्राम करते हैं, तो आप लोगों को अपने बोर्ड को प्रोग्राम करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। अब बेसिकली आप लोग करते ये हैं कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर नहीं है और आप लोगों के पास अपना स्मार्टफोन है जिसकी हेल्प से आप लोग अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं। और स्मार्टफोन्स के अंदर सिर्फ दो एप्लीकेशन है जिसकी हेल्प से हम लोग अपने डेवलपमेंट बोर्ड को प्रोग्राम करते हैं। सबसे पहला है Arduino Droid जो कि काफ़ी पुराना एप्लीकेशन है, और दूसरा जो कि थोड़ा नया एप्लीकेशन है उसको आए हुए लगभग दो साल हो चुके हैं, Arduino Studio। लेकिन इन दोनों ऐप्स में काफ़ी ज़्यादा बग्स हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं जब हम लोग अपने बोर्ड को प्रोग्राम करते हैं। अब जैसे Arduino Droid की बात करें तो इसमें करीब तीन साल से कोई अपडेट नहीं आया है, यानी कि ये एप्लीकेशन इतना ज़्यादा आउटडेटेड हो चुका है कि अगर मैं बात करूं इसके एंड्रॉयड सपोर्ट की तो ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड ट्वेल्व तक लास्ट सपोर्ट कर रहा था। उसके बाद से इसके डेवलपर ने एंड्रॉयड थर्टीन के लिए इसको ऑप्टिमाइज भी नहीं किया है और अब तो इस साल एंड्रॉयड फोर्टीन चल रहा है तो इसकी तो बात हम लोग छोड़ ही देते हैं। ऐसे में आप लोग जब भी प्ले स्टोर पर सर्च करते हैं, अगर आप लोग एंड्रॉयड थर्टीन या फिर फोर्टीन वाला फोन यूज करते हैं तो आप लोगों को ऑप्शन तो मिलता है लेकिन इंस्टॉल करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो अब ऐसे में बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेशन होती है कि हम लोग कहाँ से इंस्टॉल करें। तो गाइस इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है कि आप लोग अपने फोन में Arduino Droid को कैसे इंस्टॉल करेंगे। अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। बैक टू द टॉपिक, तो बात करें इन सारे बोर्ड्स के प्रॉब्लम की तो काफी सारे प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, जैसे कि कभी कंपाइल नहीं होते हैं, कभी हमारे बोर्ड्स में कोड अपलोड नहीं होते हैं, बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। और अभी मैं कुछ टाइम से देख रहा हूं कि आप लोग जब भी किसी भी Arduino Nano या फिर यूएनओ बोर्ड जिसमें सी एच थ्री फोर्टी जी वाले चिप लगे हुए होते हैं, इन सारे बोर्ड्स में आप लोग कितनी भी कोशिश कर रहे हो लेकिन उसमें प्रोग्राम अपलोड नहीं हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है मैंने भी पता लगाने की कोशिश की, लेकिन अभी मैं ठीक ठीक पता नहीं लगा सका हूँ कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आज की वीडियो में मैंने सॉल्व करने की कोशिश की है। मैं आप लोगों को इन दोनों एप्लीकेशन का ऑल्टरनेटिव बताऊंगा। अगर मैं आप लोगों को बात करूं Arduino Droid की तो इस एप्लीकेशन का आज की भी वीडियो में हम लोग यूज करेंगे क्योंकि इसके बिना हमारा काम नहीं होता है। बस इस एप्लीकेशन का हम लोग सिर्फ इतना यूज करेंगे कि हम लोग अपने कोड को कंपाइल करके उसका एक फाइल बनाएंगे जो कि हम लोग आगे वीडियो में देखने वाले हैं। अगर आप लोगों के माइंड में ये आ रहा है कि भाई हम लोग कंपाइल क्यों करते हैं, क्योंकि काफी सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत ही ज्यादा हाईली क्रिएटिव होते हैं, उनके मन में एक सवाल आता है कि हम लोगों को जो कोड है उसको कंपाइल करने की जरूरत क्यों पड़ती है। थोड़ा सा हम लोग इसको देखते हैं। मैं आप लोगों से ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, आप लोगों को बस इतना समझाना चाहता हूँ कि आखिर ये compilation होता क्या है। तो चाहे आर्डिनो हो गया, ईएसपी बोर्ड हो गया या फिर कोई सा भी बोर्ड हो गया, हम लोगों को उससे अपने काम करवाने होते हैं। एक एग्जाम्पल मानते हैं, Arduino बोर्ड हो गया या फिर ईएसपी बोर्ड की ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। उसमें हम लोगों को एक ब्लिंक कोड को अपलोड करना है। हम लोगों का मोटिव क्या है कि उसमें एक एलईडी कनेक्ट करें। हम लोगों को ये इंस्ट्रक्शन लिखना है कि एलईडी जो है किसी इंटरवल पर ब्लिंक हो, यानी कि एक सेकंड के लिए ऑफ रहे, एक सेकंड के लिए ऑन रहे। तो ये एक हमारा काम हो गया जो कि वो पर्टिकुलर बोर्ड करता है, जैसे कि Arduino ESP हो गया। तो ये सारे टास्क जो है ये आपका माइक्रो कंट्रोलर करता है। कोई सा भी बोर्ड जो है उसके अंदर माइक्रो कंट्रोलर होता है, वो जो प्रोग्राम है वो रन करता है। लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये है, हम जो लैंग्वेज समझते हैं वो सी, सी प्लस प्लस जो हम लोग लिखते हैं वो हमारा लैंग्वेज है, वो हम लोग लिखते हैं कंप्यूटर्स के लिए। लेकिन कंप्यूटर सी और सी प्लस प्लस वो सारा कुछ नहीं समझता है। कंप्यूटर सिर्फ जीरो और वन को समझता है, इसके अलावा कुछ नहीं समझता है। तो अब हम लोग करते क्या है, जैसे कि एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि मैं एक इंडियन हूँ और मुझे किसी चाइनीज से बात करना है, तो अब हम लोग कम्युनिकेट कैसे करेंगे? हम लोगों का कम्युनिकेशन बिल्कुल इम्पॉसिबल सा हो जाएगा, क्योंकि उसे चाइनीज आती है, हिंदी नहीं आती है, और मुझे हिंदी आती है, चाइनीज नहीं आती है मुझे। तो अब ऐसे में हम लोग कम्युनिकेट कैसे करेंगे? तो हम लोगों को बीच में किसी ऐसे पर्सन को लाना होगा जो कि हिंदी और चाइनीज दोनों जानेगा। अब मुझे चाइनीज से बात करना है तो मुझे उस पर्सन को सारी बातों को बताना पड़ेगा, वो मुझसे हिंदी सुनेगा, फिर वो जो चाइनीज पर्सन है उसको वो जाकर चाइनीज में बोलेगा, तब मैं उस चाइनीज पर्सन से कम्युनिकेट कर पाऊंगा। तो यहाँ पर जो थर्ड पर्सन है वो एक कंपाइलर का काम कर रहा है। ठीक उसी तरीके से हमारा लिखा हुआ कोड, जैसे कि सी, सी प्लस प्लस या फिर जावा में हम लोग जो कोड लिखते हैं, तो हमारा कंपाइलर क्या करता है कि वो उसको मशीन को समझने के लायक बनाता है। तो I hope कि आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा कि ये सारी चीजें कैसे काम करती हैं, compilation कैसे काम करता है। और गाइस जब हम लोग अपने कोड को कंपाइल कर देते हैं, यानी कि हमारा जो लिखा हुआ कोड है, जिस कोड को हम लोग समझते हैं, उस कोड को जब हम कंपाइल कर देते हैं, यानी कि मशीन के समझने लायक, यानी कि Arduino ESP32 या फिर कोई सा भी बोर्ड हो गया, उसके समझने लायक बनाते हैं, तो वो एक फाइल क्रिएट होता है जिसे हम लोग डॉट बिन या फिर .hex फाइल कहते हैं। वो फाइल कुछ इस टाइप से दिखता है। अगर आप लोग इस कोड को देखोगे तो आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आएगा। तो ये हो गया मशीन लैंग्वेज, और जो हम लोगों का लैंग्वेज है यानी कि सी, सी प्लस प्लस, जावा जो हम लोग यूज करते हैं, वो हमारा लैंग्वेज हो गया। तो मशीन को समझने लायक जो लैंग्वेज होता है, जो मशीन समझता है, उसको हम लोग हेक्स फाइल कहते हैं। अब इसी हेक्स फाइल को हम लोग अपने आज वाले एप्लीकेशन की हेल्प से अपने बोर्ड के अंदर अपलोड करेंगे। तो अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि उस एप्लीकेशन का नाम क्या है। तो उस एप्लीकेशन का नाम है ZFlasher AVR। तो अब हमें सबसे पहले अपने हेक्स फाइल को रेडी करना है। इसके लिए हमें Arduino Droid की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है तो आप लोग सिंपली सा डाउनलोड कर लीजिए, और अगर आप लोगों के फोन में डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर आकर आप लोग वहां मुझे डीएम कीजिए, मैं आप लोगों को वहां पर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग वहां से जाकर उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को Arduino Droid एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब जैसे ही आप लोग फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे, आप लोगों को यहाँ से कुछ सेटअप्स करना है, और हो सकता है कि कुछ लोडिंग ले या फिर कुछ डाउनलोड हो, तो आप लोगों को डाउनलोड होने देना है। उसके बाद जैसे ही आप लोगों का लैंडिंग पेज दिखेगा, यहाँ पर आप लोगों को कुछ सेटिंग्स वगैरह दिखते हैं, लेकिन आज की वीडियो के लिए मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ बेसिक ब्लिंक कोड का। तो सबसे पहले हमें यह करना है कि हमें अपने बोर्ड टाइप को सिलेक्ट करना है। अब अगर आप लोगों के पास कोई सा भी बोर्ड हो गया, जैसे कि यूएनओ हो गया, C S three forty G वाला हो गया, कोई सा भी हो गया वट एवर, लेकिन उसमें आप लोग एक चीज कॉमन देखेंगे। अगर आप लोगों का Arduino uno हो गया या फिर नैनो हो गया, मोस्ट ऑफ द केसेस में आप लोगों के पास यही होता है। अब इसका वर्जन कोई सा भी हो गया, ये यहाँ पर मैटर नहीं करता है। आप लोगों को सिर्फ कोड को कंपाइल करना है। कंपाइल करने के लिए अगर आप लोगों का जो Arduino बोर्ड जैसे कि Arduino मेगा हो गया, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। अब जाहिर सी बात है उस बोर्ड को सिलेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन 90% केसेस में आप लोगों के पास Arduino uno और नैनो ही होता है। तो इसके लिए हम लोगों को सेटिंग के अंदर जाना है, थ्री डॉट के अंदर जाएंगे और सेटिंग के अंदर जाने के बाद बोर्ड टाइप में जाएंगे और आर्डिनो के अंदर जाने के बाद अपने बोर्ड को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर आप लोग यूएनओ यूज कर रहे हैं तो आप लोग यूएनओ यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और अगर आप लोगों का बोर्ड नैनो है तो फिर आप लोगों को नैनो में से किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन मेरे पास यहाँ पर UNO C S three forty G वाला है, मैंने यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लिया है। अब सेलेक्ट करने के बाद अपने कोड को ओपन करना है। यहाँ पर आज की वीडियो में मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ बेसिक ब्लिंक का। थ्री डॉट के अंदर जाऊंगा मैं और जाने के बाद स्केच के अंदर जाने के बाद यहाँ से एग्जाम्पल वाले से बेसिक और ब्लिंक कोड को ओपन कर लेता हूँ मैं यहाँ से। अब यहाँ से मुझे कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, सिंपली सा इसको कंपाइल करना है। तो compilation वाले आइकन पर मुझे टैप करना है और थोड़ा सा इसको टाइम देना है, compilation होने में टाइम लगता है। और यहाँ से compilation फिनिश हो चुका है। अब हमें करना क्या है, यहाँ से आप लोगों को ध्यान से सुनना है। ध्यान रखना है कि आप लोगों का कोड कंपाइल हो चुका हो। उसके बाद थ्री डॉट में जाएंगे, थ्री डॉट में जाने के बाद स्केच में जाएंगे और स्केच में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर मिड में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है सेव precompiled का, आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लोग इसके अंदर जाएंगे आप लोगों को इस वाले ऑप्शन पर जाकर यहाँ से अपने कोड का नाम होता है, आप लोग जिस भी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट का आप लोग नाम दे सकते हैं। जैसे कि वाईफाई वाला प्रोजेक्ट है तो आप लोग वाईफाई दे सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ ब्लिंक का, तो इसलिए मैं यहाँ पर इसको नाम दूंगा ब्लिंक और यहाँ से आपको ओके कर देना है। बस इतना करते ही आपका हेक्स फाइल आपके आर्डिनो फोल्डर के अंदर सेव हो जाएगा। अब यहाँ से आप लोगों को अपने Arduino Droid को क्लोज कर देना है। अब इसका काम हमारे लिए खत्म हो चुका है। अब ZFlasher ऐप को आप लोगों को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। इसका लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर इसको बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे पहला काम हमें यह करना है कि हमें इसमें अपने प्रोग्रामर को सेलेक्ट करना है। अब इसको सेलेक्ट करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आप लोगों को मैं जो ऑप्शन बता रहा हूँ इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, काफी सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन मैं जो यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ आप लोगों को वर्ड बाय वर्ड उसी ऑप्शन को देखकर यहाँ से सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप लोगों को इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, यानी कि Arduino as ISP, Arduino board as ISP programmer को। और यहाँ पर मैं आप लोगों को एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ, जिस जिस सेटिंग को मैं यहाँ पर छेड़ रहा हूँ बस आप लोगों को उतने सेटिंग को ही छेड़ना है। अब उसके बाद हमें अपने microcontroller को सेलेक्ट करना है। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि आप लोगों के पास Arduino यूएनओ, नैनो या फिर मिनी होगा, तो उसमें आप लोगों का जो microcontroller होता है एटमेगा थ्री टू एट होता है। तो इसके अंदर जाने के बाद आप लोगों को उस वाले microcontroller को देखना है कि वो कहाँ पर मौजूद है। अब यहाँ आने के बाद आप लोगों को एटमेगा थ्री टू एट वाले microcontroller ऑप्शन है उसको आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद यहाँ जो ऑटो और टेस्ट है इसको कुछ नहीं करना है। मेमोरी में आप लोगों को अगर फ्लैश नहीं होगा तो यहाँ से इसको फ्लैश कर देना है और एक्शन में आप लोगों को राइट करना है, क्योंकि आप लोगों को अपने आर्डिनो में प्रोग्राम अपलोड करना है, इस वजह से हमें यहाँ पर राइट सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है, ये खुद में ही एक ऑप्शन है, इसका नाम ही ऑप्शन है। तो इसके अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर वाला जो दो ऑप्शन है इसको टिक कर देना है, बस यहाँ से ओके कर देना है। इतना करने के बाद आप लोगों को अपने फाइल को सेलेक्ट करना है, जिस भी हेक्स फाइल को आप लोगों को अपने बोर्ड में अपलोड करना है। तो अब हमें उस फाइल को ओपन करने के लिए इस वाले आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपने उस फाइल को नेविगेट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने, मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ कि अगर आप लोगों का दूसरे ब्रांड का फोन है तो आप लोग कैसे नेविगेट करोगे। तो आप लोगों को अपने फाइल मैनेजर के अंदर आना है। अब चाहे आप लोग सैमसंग का फोन यूज कर रहे हो, ओप्पो, वीवो, कुछ भी, आपको अपने फाइल मैनेजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोगों को इसके अंदर आना है और यहाँ पर आपको खोजना है कि Arduino Droid नाम का फोल्डर कहाँ पर है और खोजने के बाद इसके अंदर जाना है और यहाँ पर इसके अंदर जाने के बाद आपको एक फोल्डर देखने के लिए मिलेगा प्री कंपाइल्ड का। इसके अंदर जाएंगे, जो मैंने यहाँ पर सेट किया था फोल्डर का ब्लिंक, उसके अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर .hex नाम का फाइल देखने को मिलेगा। इसी .hex file को आपको अपने CPU Z नाम के एप्लीकेशन के फोल्डर के अंदर जाकर लोकेट करना है। तो चलिए इसको हम लोग लोकेट करते हैं। तो इसको लोकेट करने के लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लोकेट करना है कि Arduino Droid नाम का फोल्डर कहाँ पर है। मेरे फोन में यहाँ पर है, इसके अंदर जाऊंगा मैं precompiled ब्लिंक और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं .hex नाम का फाइल यहाँ पर मौजूद है। इसको आप लोगों को ओपन करना है। ओपन करने के लिए सिंपली सा आप लोग इस पर टैप करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। तो गाइस इस video के लिए मैंने जो ये बोर्ड यूज किया है, इस बोर्ड को देखकर डरने की आप लोगों को कोई जरूरत नहीं है। आप लोगों को मैं बहुत ही ज्यादा सिंपल तरीके से समझाता हूँ। ये जो आप लोग बोर्ड देख रहे हो ये मेरे पास है Arduino Nano, जिसके अंदर से मैंने microcontroller को निकाल लिया है ताकि मेरे पास जो बहुत सारे ATmega 328 चिप है उसको मैं प्रोग्राम कर सकूं इसकी हेल्प से। तो इस कॉम्बिनेशन से अब ये जो बोर्ड है Arduino UNO CS340G वाला बोर्ड बन चुका है। अब आपको अपने फोन से अपने बोर्ड को कनेक्ट करना है। अब जैसे भी आप लोग अपने फोन से अपने बोर्ड को कनेक्ट करते हैं उसी तरीके से आप लोगों को अपने बोर्ड को अपने फोन से कनेक्ट कर लेना है और अब सिंपली सा आप लोगों को यहाँ से गो कर देना है। बस इतना करते ही आप लोगों का जो कोड है वो आपके Arduino board में अपलोड हो जाएगा। तो गाइज I hope कि आप लोगों को video काफी ज्यादा हेल्पफुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर video थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो आप लोग इस video को एक लाइक करके चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही कमाल के video में, तब तक के लिए गुड बाय।